हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे noun से संबंधित प्रैक्टिस एक्सरसाइज। इसमें पंद्रह क्वेश्चन लिया गया है। पंद्रह क्वेश्चन के अंतर्गत आप लोगों को बताना है कि कौन noun किस प्रकार का noun है, कौन noun है। ठीक है, तो ये आप जो हम लोग टॉपिक चालू किए हैं noun, इसका आज पार्ट तीसरा पढ़ेंगे। English Grammar के अंतर्गत noun का पार्ट तीसरा है। इसका पहला पार्ट, दूसरा पार्ट हमने अपलोड कर दिया है। यदि आप लोगों से शुरू से अंग्रेजी पढ़ना है तो आप पहले पार्ट से जाइए, उस वीडियो को ध्यान से देखिए, तब इस पर आ सकते हैं। तो इसमें देखिए हम लोगों को क्या करना है, पहले इसको पढ़ लेते हैं। Pick out the nouns and state their kinds in the following sentences. मतलब कि निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा को चुनना है और उनके प्रकार को लिखना है। ठीक है, noun ke prakar ko लिखना है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं फटाफट से। देखिए पहला इसमें दिया हुआ है आपका Anshu picked up the ball and threw it to Shweta. मतलब कि अंशु ने बाल उठाई और श्वेता की ओर फेंक दी, इसे श्वेता की ओर फेंक दी। तो ये तुम्हारे लिए सेंटेंस हो गया आपका। तो इसको आप लोग कैसे इसमें noun निकालेंगे, कैसे किस प्रकार का noun है। तो देखिए अंशु, अंशु क्या है, ये आपका प्रॉपर noun है। और ये देखिए बॉल, बॉल क्या है आपका, कॉमन noun है। बॉल क्या है, कॉमन noun है। और श्वेता, श्वेता भी आपका प्रॉपर noun है। तो आप लोग एक लिख कर बता दे रहे हैं, इस तरह से आप लोगों को समझना है। देखिए तो अंशु जो है आपका, तो A N S H U, Anshu लिख करके इसके आगे लिख देना है क्या, प्रॉपर noun. पी से प्रॉपर हो गया और एन से noun, शॉर्टकट में लिख रहे हैं। अब ये बॉल है, बॉल, बॉल मतलब गेंद होता है, बी ए डबल एल। तो बॉल क्या है, कॉमन noun, सी से कॉमन और ये एन से noun. और ये श्वेता, श्वेता भी आपका क्या है, श्वेता भी आपका है प्रॉपर noun, क्योंकि किसी का नाम है ये, तो ये हो गया प्रॉपर, पी से प्रॉपर, एन से noun लिख दिया समझने के लिए आपको। तो चलिए देखिए, जो भी हम लोग सेंटेंस पढ़ते हैं तो उसमें जो सेंटेंस यानी वाक्य बनता है आपका, तो उसमें हर प्रकार का रहता है, सब चीज़ रहता है। जैसे वर्ब रहता है, एडजेक्टिव रहता है, आर्टिकल रहता है, लेकिन उसे अभी कुछ मतलब नहीं हमको है। केवल ये जो टॉपिक पढ़ रहे हैं हम लोग noun, तो noun के बारे में हम लोग केवल समझेंगे, क्योंकि noun से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो और जो इसमें वर्ड है, अगले जो वीडियो जैसे जो जो टॉपिक कवर करेंगे उसमें हम आपको बताते रहेंगे। दूसरा देखिए आपका दिया है Akbar was a wise king, मतलब अकबर एक बुद्धिमान राजा था। तो इसमें आपको noun को चूज करना है और उसका प्रकार लिखना है। तो अकबर क्या है आपका, अकबर एक किसी का नाम है, तो ये आपका प्रॉपर noun के अंतर्गत आ जाएगा। और ये देखिए ये किंग, किंग क्या है, राजा, राजा, राजा क्या है आपका, ये कॉमन noun के अंतर्गत आता है। जो किंग है तो आपका क्या हो जाएगा, ये कॉमन noun, तो सी एन मतलब कॉमन Noun, ये प्रॉपर Noun. Noun केवल यही है, बाकी सब तो दूसरे मतलब ये, ये आपका वर्ब है, आर्टिकल है, ये, ये एडजेक्टिव है, तो ये सब को नहीं समझना है, बस केवल noun के बारे में समझना है केवल। तीसरा आपका है the Vikrant is a big ship, मतलब विक्रांत एक बड़ा जहाज है, विक्रांत एक बड़ा जहाज है। तो विक्रांत, विक्रांत आपका क्या हो जाएगा? विक्रांत आपका हो जाएगा प्रॉपर Noun, पी एन लिख दे रहे हैं शॉर्टकट में, समझ जाइएगा आप लोग, प्रॉपर Noun. और ये शिप, शिप क्या है आपका? शिप एक जहाज है, तो जहाज जो वर्ड होता है आपका कॉमन Noun के अंतर्गत आता है, सी एन मतलब सी से कॉमन, एन से Noun. चलिए आगे बढ़ते हैं, चार नंबर चौथा है आपका है Tommy is a good dog, मतलब कि टॉमी एक अच्छा कुत्ता है, टॉमी एक अच्छा कुत्ता है। तो टॉमी जो आपका है, ये टॉमी किसी का नाम है, तो टॉमी क्या हो जाएगा आपका, ये प्रॉपर Noun, मतलब पी एन लिख दे रहे हैं शॉर्टकट में, proper noun. Is a good dog मतलब एक अच्छा कुत्ता है। तो डॉग, जो डॉग है आपका ये क्या है, डॉग आपका है कॉमन Noun, सी एम मैंने शॉर्टकट में लिख दिया है, यानी कॉमन Noun है ये। इस प्रकार से आप लोगों को समझना है टेंस के माध्यम से कैसे हम लोग चूज करते हैं Noun को। देखिए the Taj Mahal is a beautiful building, मतलब जो ताजमहल है, जो ताजमहल है एक खूबसूरत इमारत है, एक खूबसूरत क्या है, भवन है। बिल्डिंग मतलब होता है इमारत, सुंदर है। तो ताजमहल क्या है आपका, ताजमहल जो आपका है ये प्रॉपर Noun के अंतर्गत आएगा। जो ताजमहल होता है आपका प्रॉपर Noun के अंतर्गत आता है, क्योंकि ताजमहल उसका नाम है पूरा क्लियर। ये बिल्डिंग, ये बिल्डिंग क्या है आपका, तो बिल्डिंग आपका क्या है, बिल्डिंग आपका है ये कॉमन Noun, बिल्डिंग आपको क्या है, कॉमन Noun. बाकी इसमें कुछ Noun नहीं है। ब्यूटीफुल के बारे में आप लोग बताइएगा कि ब्यूटीफुल क्या है, कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है, नहीं पता है तो हम आपको बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, छः नंबर देखिए, October is the tenth month of the year, मतलब कि अक्टूबर वर्ष का दसवां महीना है, यानी कि दसवां महीना है। तो अक्टूबर, अक्टूबर जो आपका वर्ड है, एक आया अक्टूबर, अक्टूबर क्या है, प्रॉपर Noun है, प्रॉपर Noun. और ये देखिए मंथ, मंथ क्या है, मंथ भी आपका कॉमन Noun के अंतर्गत आता है, कॉमन Noun. अब ये ईयर, ईयर क्या है आपका, ये भी कॉमन Noun है, कॉमन Noun. तो इस प्रकार से आप लोगों को समझना है। हम जितना भी इसमें वाक्य लिए हैं इसका हिंदी बता रहे हैं और साथ ही साथ Noun जो हम लोगों को टॉपिक था वो प्रैक्टिस एक्सरसाइज कर रहे हैं उसको कवर कर रहे हैं। सातवां देखिए, the Qutub Minar is in Delhi, मतलब कुतुब मीनार कहाँ है, दिल्ली में है।
तो कुतुब मीनार क्या है? कुतुब मीनार आपका जो है ये प्रॉपर Noun है, प्रॉपर Noun, पी से प्रॉपर, एन से Noun, शॉर्टकट में लिखा जा रहा है। दिल्ली, दिल्ली क्या है आपका? दिल्ली भी आपका ये प्रॉपर Noun के अंतर्गत ही आता है, प्रॉपर Noun. यदि प्रॉपर Noun कॉमन Noun के बारे में नहीं पता है तो आप part-1 में जा करके देख सकते हैं मेरा चैनल पे English Grammar का part-1। चलिए अगला देखते हैं 8 number, Ranchi is the capital of Jharkhand. मतलब कि रांची क्या है? झारखंड की राजधानी है। जो रांची है झारखंड की राजधानी है। तो इसमें आपको Noun को चूज करना है, कौन कौन Noun है। तो रांची, रांची जो आपका है ये प्रॉपर Noun है, तो इसको पी एन लिख दे रहे हैं, प्रॉपर Noun. ये जो कैपिटल है आपका, कैपिटल, तो कैपिटल को क्या बोलते हैं हम लोग? कॉमन Noun, सी एन लिख दे रहे हैं, common noun, capital common noun. और झारखंड, झारखंड एक राज्य का नाम है, तो ये क्या बोलते हैं इसको? ये आपका हो गया प्रॉपर Noun, प्रॉपर Noun. ठीक है, नौवां नंबर क्वेश्चन देखिए, Banaras is situated, Banaras is situated, situated on the bank of the river Ganga. मतलब कि बनारस जो है गंगा नदी के किनारे पर स्थित है। बनारस जो शहर है गंगा नदी के किनारे स्थित है, गंगा नदी पर स्थित है। तो इसमें आपको Noun को चूज करना है, कौन Noun है, संज्ञा कौन है। तो देखिए बनारस, ये बनारस एक वर्ड है आपका आया है इसमें, तो बनारस क्या हो जाएगा आपका? प्रॉपर Noun, पी एन लिख दे रहा है यहाँ पे हम, प्रॉपर Noun. उसके बाद इसमें Noun को चूज करना है, Noun कौन कौन से है। Bank, B A N K, bank क्या है आपका? किनारा, ये भी आपका कॉमन Noun के अंतर्गत आएगा। ये है आपका गंगा, गंगा जो गंगा होता है, गंगा क्या है? गंगा भी आपका प्रॉपर Noun ही अंतर्गत आता है, प्रॉपर Noun, गंगा नाम है। और रिवर, रिवर भी एक वर्ड है आपका, ये भी Noun के अंतर्गत आता है, लेकिन कौन Noun है ये? रिवर आपका कॉमन Noun के अंतर्गत आता है, सी एन लिख दे रहे हैं, कॉमन Noun. ठीक है, यदि आपको नहीं समझ में आएगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम बताएंगे। ठीक है, देखिए आगे, the piper was a colourful suit. ठीक है, मतलब कि मुरली वाला एक रंगीन सूट था, मुरली वाला एक कलरफुल मतलब रंगीन सूट था। ये पाइपर मतलब होता है मुरली वाला। ठीक है, तो पाइपर जो वर्ड आया है ये क्या है? पाइपर एक कॉमन Noun है। पाइपर क्या है? कॉमन Noun है आपका। और सूट, सूट जो है आपका ये भी एक Noun के अंतर्गत ही आता है, तो ये भी आपका क्या है? कॉमन Noun है। सी एन लिख दे रहे हैं, सी से कॉमन समझिए, एन से Noun, ये भी सी एन, मतलब कि दोनों इसमें क्या है? कॉमन Noun ही है। ठीक है, ग्यारह नंबर देखिए, switch on the fan and close the door, मतलब कि पंखा को चालू करो और दरवाज़ा को बंद करो। पंखा चालू करो और दरवाज़ा बंद करो। तो इसमें आपको noun को चूज करना है इस वाक्य में, ठीक है। तो noun इसमें कौन कौन से हैं? Switch on the fan, fan आपका क्या है? Noun है, लेकिन noun को कौन noun है यही बताना है हम लोगों को तो इस चीज़ में। तो noun आपका हो जाएगा कॉमन noun, यानी कि सी एन लिख दे रहे हैं। अब ये डोर, डोर मतलब दरवाज़ा, दरवाज़ा क्या है आपका? ये ये भी आपका कॉमन noun के अंतर्गत ही आएगा, सी एन, सी से कॉमन, एन से noun. बारह नंबर देखिए, the pen on the table belongs to Ravi, मतलब कि टेबल पर रखा पेन रवि का है। जो टेबल पर पेन रखा है, कलम रखा है, वो किसका है? रवि का है। तो इसमें आपको noun यूज मतलब चुन नाम लिखना है, उसकी अवस्था को लिखना है। पेन, पेन क्या है आपका? पेन एक कॉमन noun के अंतर्गत आता है। पेन जो होगा आपका ये कॉमन noun के अंतर्गत आता है, ठीक है। उसके बाद टेबल, टेबल भी आपका ये कॉमन noun के अंतर्गत ही आता है, कॉमन noun. अब रवि, रवि किसी का नाम है, ये आपका प्रॉपर noun के अंतर्गत आएगा, तो प्रॉपर noun पी एन लिख दिया हमने। तेरह नंबर देखिए question, the lady had a bunch of key keys at her waist. Waist मतलब कमर होता है, यानी कि चाबियों का गुच्छा, ठीक है। ए बंच ऑफ की मतलब क्या? चाबियों का गुच्छा। अभी हम लोग कलेक्टिव Noun Part-2 में पढ़े हैं, तो इसका यूज उसमें किया गया है। यदि आप लोगों को नहीं पढ़ देखे हैं तो जाकर आप उसको देख सकते हैं। तो देखिए, the lady had at had a bunch of key at the at her waist, मतलब चाबियों का गुच्छा लेडी के कमर में है। मतलब जैसे कमर में नहीं बांधते हैं लोग चाबी का गुच्छा, तो वही चीज़ है, यानी कि महिला के कमर में है, यानी हर वेस्ट मतलब उसकी कमर में, तो यही चीज़ है। तो महिला की उसकी चाबियों का गुच्छा उसकी कमर में है, मन कमर में बांध रखी है। तो इसमें आपको चूज करना है noun, कौन कौन noun है। तो लेडी, लेडी जो आपका है, लेडी क्या है, ये आपका कॉमन noun के अंतर्गत आएगा, कॉमन noun के अंतर्गत आएगा। उसके बाद बंच, बंच ऑफ की, ये बंच क्या है, ये गुच्छा है, ये ग्रुप है, तो ये किसको बोलेंगे आप लोग? Collective noun, collective noun, C O double L लिख दे रहे हैं इसको, क्योंकि सी से कॉमन, कलेक्टिव हो गया आपका ये, और एन से noun, कलेक्टिव noun है ये, ठीक है। कीज क्या है? चाबी, जो चाबी वर्ड है का शब्द चाबी, तो इसको क्या बोलते हैं? चाबी। ये आपका कॉमन noun के अंतर्गत आएगा, तो इसको ऊपर लिख दे रहे हैं सी एन, कॉमन noun, ठीक है। वेस्ट, कमर, कमर क्या है? Noun है। हम लोगों को noun के बारे में पूरा डिटेल जानकारी ले रहे हैं। तो noun क्या है? वेस्ट। तो इसको कौन noun है ये? Noun, तो ये आपका हो जाएगा कॉमन noun, कॉमन noun. ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को सब सेंटेंस को समझना है। आगे देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, the team of players got down from the bus and entered the stadium. मतलब कि देखिए ध्यान से इसको, खिलाड़ियों का team, players of the team मतलब खिलाड़ियों का टीम, फ्रॉम द बस मतलब बस से उतरे, बस से नीचे उतरे या बस से उतरे, एंड मतलब और, इंटर्ड द स्टेडियम और स्टेडियम में प्रवेश किए। ठीक है, तो हम लोगों को इसमें चूज कर लिख देना है कि कौन-कौन क्या है, noun कौन-कौन नाम दे देना है इसको। तो देखिए इसमें दिया हुआ है टीम, टीम एक शब्द आया है, तो टीम आपका क्या है? टीम एक कलेक्टिव noun है, सी ओ डबल एल लिख दे रहे हैं इसको और एन लिख दे रहे हैं, कलेक्टिव noun मतलब ये ग्रुप का संकेत देता है टीम। ठीक है, अगला आपका है प्लेयर। प्लेयर क्या होता है? खिलाड़ी। जो खिलाड़ी एक वर्ड होता है तो इसको यहाँ पे लिख दे रहे हैं, जो खिलाड़ी होता है वो क्या होता है? कॉमन noun के अंतर्गत आता है। खिलाड़ी क्या होता है? कॉमन noun, तो सी एन, ठीक है, कॉमन noun के अंतर्गत आता है। बस, बस जो वर्ड है आपका ये क्या है? कॉमन noun के अंतर्गत आएगा। उसके बाद और देखते हैं कौन noun है, स्टेडियम भी आपका है। स्टेडियम जो शब्द है ये भी आपका काउन noun, कॉमन noun के अंतर्गत ही आएगा, कॉमन noun. ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोगों को समझना है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, देखिए पंद्रह नंबर है, London is the capital of England, मतलब कि इंग्लैंड की राजधानी लंदन है। ठीक है, या लंदन इंग्लैंड की राजधानी है, ये भी बोल सकते हैं। ठीक है, इंग्लैंड की राजधानी लंदन है। तो इसमें आपको चूज कर देना है कौन कौन से noun है। तो ये लंदन, तो लंदन क्या है आपका? लंदन प्रॉपर noun है, क्योंकि नाम है ये किसी का ना, प्रॉपर noun. उसके बाद और आप देखिए noun इसमें क्या है, कैपिटल। कैपिटल अब ऊपर भी आया था, तो कैपिटल आपका क्या हो जाएगा, common noun, capital common noun. और ये इंग्लैंड, इंग्लैंड क्या हो जाएगा, प्रॉपर noun, क्योंकि इंग्लैंड भी किसी का नाम है, तो ये प्रॉपर noun के अंतर्गत आ गया। तो दोस्तों आपको वीडियो ये कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्या इस सीरीज को आगे चलाया जाए कि बंद कर दिया जाए, इसके बारे में भी राय दीजिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के यहाँ भी शेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत हम लोग विस्तृत से जानकारी ले रहे हैं। ठीक है, धन्यवाद।